दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे घोस्ट राइडर फिल्म के बजट और बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में और साथ ही जानेंगे इस फिल्म से जुड़े कुछ अनसुने फैक्ट्स के बारे में और ये भी जानेंगे कि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस में हिट हुई थी या फ्लॉप। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। घोस्ट राइडर सन 2007 में आई एक एक्शन फैंटेसी थ्रिलर फिल्म थी। इस फिल्म में Nicolas Cage, Matt Long, Eva Mendes, Raquel Alessi, Wes Bentley, Sam Elliott, Donal Logue, Peter Fonda, Brett Cullen, David Roberts, Lawrence Brewers, Daniel Frederiksen और मैथ्यू विल्किंसन नजर आए थे। इस फिल्म को मार्क स्टीवन जॉनसन ने डायरेक्ट किया था, इसे प्रोड्यूस किया था अवी अरद, स्टीवन पॉल, माइकल डेलूसा और गैरी फॉस्टर ने। इस फिल्म के लिए म्यूजिक क्रिस्टोफर यंग ने दिए थे। इस फिल्म को 16 फरवरी सन 2007 में रिलीज किया गया था। अगर बात करें इस फिल्म के ओवरऑल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की, तो आपको बता दूं कि इस फिल्म का बजट 110 मिलियन डॉलर था और इस फिल्म ने डोमेस्टिक में 116 मिलियन डॉलर का कलेक्शन किया था। तो वर्ल्ड वाइड में 229 मिलियन डॉलर का कलेक्शन किया था और फिल्म हिट साबित हुई थी। अगर इस फिल्म के कलेक्शन को इंडियन रुपीस के हिसाब से देखें तो इस फिल्म का बजट चार सौ चौवन करोड़ था और इस फिल्म ने डोमेस्टिक में 480 करोड़ का कलेक्शन किया था। तो वर्ल्ड वाइड में 946 करोड़ का कलेक्शन किया था और ये फिल्म हिट साबित हुई थी। अगर बात करें इस फिल्म के इंडियन कलेक्शन की, तो आपको बता दूं कि इस फिल्म का इंडियन बजट 8 करोड़ था और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस में 12 करोड़ का नेट कलेक्शन किया था। इस फिल्म ने अपने पहले दिन में 1 करोड़ 30 लाख का कलेक्शन किया था, तो अपने पहले हफ्ते में 8 करोड़ 70 लाख का कलेक्शन किया था। अगर बात करें verdict की, तो आपको बता दूं ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस में एवरेज साबित हुई थी। अगर बात करें इस फिल्म के आईएमडीबी रेटिंग की, तो इस फिल्म को 5.3 रेटिंग मिले और ये फिल्म सन 2007 की 24वीं हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म रही थी। तो चलिए इस फिल्म से जुड़े कुछ फैक्ट्स के बारे में जानते हैं। नंबर 1, निकोलस केज को जॉनी ब्लेज की भूमिका निभाने के लिए अपने घोस्ट राइडर टैटू को मेकअप से ढकना पड़ा था। नंबर 2, निकोलस केज मार्वल कॉमिक के बहुत बड़े फैन हैं और जब उन्हें इस फिल्म का ऑफर मिला था तब वे इस फिल्म में काम करने के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड थे। नंबर 3, जॉनी डिप भी घोस्ट राइडर का रोल निभाने के लिए काफी ज्यादा इंटरेस्टेड थे, लेकिन उन्हें फिल्म में नहीं लिया गया था। नंबर 4, निकोलस केज के कहने पर ही पीटर फोंडा को इस फिल्म में विलन के रोल के लिए लिया गया था। नंबर 5, इस फिल्म के रिलीज होने के बाद कुछ लोगों का कहना था कि निकोलस केज के एप्स को कंप्यूटर ग्राफिक्स की मदद से बनाया गया था। बाद में director ने एक इंटरव्यू में ये कहा था कि निकोलस केज की एप्स असली है।
नंबर छः, इस फिल्म को पहले सन 2006 में गर्मी के सीजन में रिलीज किया जाने वाला था, लेकिन director मार्क स्टीवन जॉनसन ने तब इस फिल्म को रिलीज करने से मना कर दिया था। उनका कहना था कि फिल्म में और एक्शन सीन्स को रखा जाए। उसके बाद ही इस फिल्म में हेलीकॉप्टर एक्शन सीन को रखा गया था। दोस्तों, अगर आप चाहते हो कि मैं ऐसे ही हॉलीवुड के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन आपको बताऊं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना होगा और इस वीडियो में कम से कम 800 लाइक्स आने होंगे, तभी मैं आगे हॉलीवुड के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन बनाऊंगा। जितना मुझे सपोर्ट मिलेगा उतना ही ज़्यादा मैं हॉलीवुड के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन आपको बताऊंगा। इससे पहले भी मैंने कई सारे हॉलीवुड बॉक्स ऑफिस कलेक्शन बताए थे, लेकिन तब मुझे उतना सपोर्ट नहीं मिला था, इसलिए मैंने हॉलीवुड के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन बनाना बंद कर दिया था। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और ऐसी ही वीडियो पाना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।